om shanti. आज 12 अप्रैल है। आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की साकार मुरली के आठ मुख्य पॉइंट्स। तो बाबा ने कहा कि बाबा को सभी बच्चों से बहुत प्यार है, क्योंकि बाबा प्यार का सागर है। इसीलिए गायन है, फूलों से भी प्यार, कांटों से भी प्यार। लेकिन बाबा कहते, जो बच्चे बाप की राय को फौरन मान लेते हैं, उन बच्चों से जास्ती प्यार होता है। उनकी कशिश बहुत होती है। वो आज्ञाकारी फरमान बरदार बच्चे होते हैं। तो बाबा कहते, ऐसे बच्चे बाबा का दिल जैसे जीत लेते हैं, दिल पे चढ़े होते हैं। तो ऐसे बच्चों को बाबा बहुत बहुत प्यार से याद करते हैं। दूसरा पॉइंट है, बाबा कहते मैं सभी बच्चों को अभी गुलगुल बनाकर वापस ले जाने का कॉन्ट्रैक्ट लेता हूँ, ठेका लेता हूँ। सारी आत्मा को पावन बनाकर मैं ही ले जाता हूँ, मैं ही सर्व का सदगति दाता हूँ। बाबा कहते, मेरे जैसा कॉन्ट्रैक्टर दुनिया में कोई होगा ही नहीं जो पतित दुनिया को पावन बनाए। बाबा कहते, मैं ये सर्विस किए बिगर रह ही नहीं सकता हूँ। तो बाबा हम बच्चों के लिए इस दुनिया में आ जाते हैं। तो बाबा कहते, तुम्हें भी फिर सर्विस का सबूत देना चाहिए, ऐसा नहीं सुना अनसुना कर दिया, क्योंकि जो बाबा का धंधा है सो बच्चों को भी जरूर करना है। और तीसरा पॉइंट है, बाबा ने आज कहा कि मैं किन किन बच्चों को देखता हूँ और क्या क्या सोचता हूँ। तो बाबा कहते, मैं जैसे बच्चों के सन्मुख होता हूँ, बच्चे मेरे सन्मुख होते हैं, तो ज़रूरी ये नहीं है कि जो सामने बैठे हैं मैं उनको ही देखता हूँ या उनको ही दृष्टि देता हूँ, उनको ही याद करता हूँ। भले सामने देख रहा हूँ, लेकिन बुद्धि में अनन्य बच्चे, सर्वेसेवल बच्चे, मीठे मीठे बच्चे याद आते रहते हैं, जो सर्विस के बगैर रह नहीं सकते हैं, जिनके अंदर बहुत गुण है, जो एकदम प्योर बनने की पूरी मेहनत करते हैं। तो बाबा चुंबक है ना, तो बाबा को ऐसे बच्चों के प्रति बहुत कशिश होती है। तो बाबा कह रहे हैं तो अपने आप को देखो कि हम बाबा को कितना याद करते हैं और सच्चा सच्चा चार्ट भी बाबा को कितना देते हैं, सच्चा कितना रहते हैं बाबा के साथ। बाबा कहते हैं लिख देना चाहिए कि मेरी कितनी आमदनी है, कितना मेरा धंधा है, भी समाचार है वो पूरा देना चाहिए। बाबा कहते जब मैं सारा ज्ञान आकर के दे देता हूँ तो तुम बच्चों को भी अपनी सारी बातें मुझे ज़रूर बतानी चाहिए। तो फिर जो जितना नज़दीक का होगा उतना ही बाबा को कोशिश करेगा। ऐसे नहीं बाबा सबको सर्च लाइट देते हैं। बाबा कहते जो जैसा है वैसी कोशिश करता है। जिनमें अधिक गुण है, सर्वेसेवल है, सच्चा चार्ट देने वाला होगा, तो ऐसी आत्माएं बाबा को कशिश करती हैं। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते मैं हूँ भोलानाथ बाप और भोली भोली माताओं को ज्ञान दे करके कितना ऊंचा उठाता हूँ, बिल्कुल ही ऊंचा चढ़ा देता हूँ, मुक्ति जीवन मुक्ति का रास्ता दिखा देता हूँ। सिर्फ ये कहता हूँ कि विकारों को छोड़ो, अपने को घाटा मत डालो। व्यापारी का एग्जाम्पल देते हैं कि व्यापारी लोग क्या करते हैं, रोज अपने घाटे और फायदे का चार्ट रखते हैं। तो तुम बच्चों को भी अपना चार्ट जरूर रखना है। बाबा अति मीठा है, अति प्यारा है और हमें विश्व का मालिक बना रहे हैं, तो ऐसे बाबा को हम कितना याद करते हैं। जब चार्ट देखेंगे पता चलेगा हम तो कम याद करते हैं, तो अपने आप ही स्वयं पर लज्जा आएगी, है ना। तो बाबा कहते इसलिए चार्ट रखना बहुत ज़रूरी है कि तो पंद्रह बीस दिन तक भी चार्ट लिख देते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद चार्ट लिखना ही जैसे भूल जाते हैं। तो बाबा कहते ऐसे नहीं करो, चार्ट लिखेंगे तो उन्नति होगी। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते बच्चों को अपनी छी छी आदतें छोड़ देनी चाहिए, नहीं तो पद क्या मिलेगा। सोचो, माशुक भी गुण देखकर ही आशिक होता है ना। तो बाबा कहते तुम्हारे में गुण नहीं दिखाई देंगे तो मैं प्यार कैसे करूँगा, लायक कैसे बनोगे। इसलिए गंदी आदतें छोड़ो। अगर जंक उतरेगी तो ही चुंबक कशिश करेगा ना, तो वो जंक निकालनी पड़े, अंदर से बुराइयां निकालनी पड़े। बाबा कहते जो सर्विस नहीं करते हैं वो किसी काम की ही नहीं है, है ना। तो ये ऐसी बातें वो समझेंगे भी नहीं। जो भाग्यशाली हैं वही इन बातों को समझेंगे, वही कल्प कल्पांतर ऊंच पद पाएंगे। तो बाबा कहते पोजीशन कम नहीं पानी चाहिए। इसी में ही केवल खुश नहीं हो जाना चाहिए कि हम तो स्वर्ग में चले ही जाएंगे। बाबा कहते ऐसे नहीं, अपनी तकदीर बनाओ। तो सबसे बड़े से बड़ा आशीर्वाद ये हुआ है तुम बच्चों पर कि स्वयं बाप तुमको इस रावण की दुनिया में पढ़ाने के लिए आए हुए हैं, इसलिए फॉलो फादर मदर करो तो ही ऊंच पद पा सकते हैं। सुना अनसुना मत करो। जब बाबा कहते मैं सुनाता हूँ उसे सुना अनसुना नहीं करो, विचार सागर मंथन करो, दैवी गुण धारण करो और निर्विकारी बनते जाओ।
तो छठा पॉइंट है, बाबा कहते मैं कई बार बच्चों से पूछता हूँ, प्रवृत्ति वाले बाबा से मिलने के लिए आते हैं, बाबा प्रश्न पूछते हैं कितने बच्चे हैं आपके, इसलिए चेक करने के लिए पूछते हैं कि क्या जवाब देते हैं। तो कई कहते हैं पांच हैं, एक शिव बाबा है। कई तो सिर्फ कहने मात्र ही कहते हैं बाबा मेरा बच्चा है, कहने मात्र ही कहते हैं। और कईयों ने सचमुच बनाया है दिल से, जैसे कि बच्चे के लिए हर चीज़ में हक रखते हैं। अगर प्रॉपर्टी डिवाइड करेंगे तो हर एक बच्चे के बराबर उनको प्रॉपर्टी डिवाइड होगी, अगर कैश देंगे तो भी बराबर देंगे, हर चीज़ वस्तु सेम सेम उनको देंगे, क्योंकि सभी बच्चों का वर्षा एक जैसा लेने का हक है। तो इसी रीति बाबा कहते ये अगर मुझे सचमुच बेटा बनाया है तो फिर मेरे प्रति भी आपकी वो भावना होनी चाहिए। जो वारिस बनाते हैं बाबा को, बाबा कहते वो आत्माएं विजय माला में पिरोई जाती हैं। वो सच सच वारिस जो बनाते हैं उनकी बाबा बात कहते हैं। तो जो यहाँ बाबा को वारिस बनाते हैं वो वहाँ भी वारिस बनते हैं, वारिस क्वालिटी होती है, क्योंकि कहावत है सच्चे दिल पर साहेब राजी। राजी भी कितने जन्मों के लिए? इक्कीस जन्मों के लिए। तो अपने आप को चेक करें कि हमने बाबा को सचमुच वारिस बनाया है या नहीं बनाया है। सातवां पॉइंट है, बाबा कहते रोज अपना चार्ट देखना है, गुप्त पुरुषार्थ करना है, जो बाप सुनाते हैं वही सुनाना है, औरों को बाबा से सुनना है केवल, और अंदर में खूब नशा चढ़ाना है स्वयं को, क्योंकि हमको हाईएस्ट बाप दादा दोनों पढ़ा रहे हैं। विचार सागर मंथन करना है, हमारे अंदर कोई आसुरी अवगुण तो नहीं, अगर है तो चेक करके निकाल देना चाहिए और कर्मातीत बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है। आठवां पॉइंट है, बाबा कहते बच्चे तुम राज ऋषि हो, बेहद के वैरागी हो, तुम्हारे लिए संसार क्या है? असार संसार हो गया है। माना इस दुनिया से जैसे कोई लगाव नहीं रहा, देह से कोई लगाव नहीं रहा, सांसारिक बातों से कोई लगाव नहीं रहा, तो उसे क्या बोलेंगे? राज ऋषि। परंतु यदि किसी में लगाव है, बेहद का वैराग्य नहीं है, दुनिया में लगाव झुकाव अभी जाता रहता है, तो राजऋषि नहीं कहेंगे, तपस्वी नहीं कहेंगे।
ठीक है, तो इसलिए अपने को चेक करना है कि बाबा ने तो हमें सम्मान दे दिया कि तुम बच्चे बेहद के वैरागी हो, सच्चे सच्चे राज ऋषि हो, है ना। तो क्या सचमुच बाबा के दिए हुए इस टाइटल को हमने स्वीकारा है, ये चेक करना होगा। ओम शांति।